दोस्तों, अगर आपका किसी भी बैंक में खाता है और आपके खाते में बैलेंस निगेटिव हो चुका है, यानी कि बैलेंस minus में दिखा रहा है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। हो सकता है आपको ये अभी प्रॉब्लम ना हो, लेकिन आगे चलकर आपको भी ये दिक्कत हो सकती है या फिर आपके फ्रेंड्स या फैमिली में किसी को भी ऐसी प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। तो ऐसा क्यों होता है, क्या है निवारण, क्या है ज़रूरी यहाँ पर ध्यान रखना आज के इस वीडियो में देखेंगे। और अगर बैलेंस नेगेटिव हो चुका है तो इससे कैसे बच सकते हैं, बिना वो पे किए कैसे आप अकाउंट चालू करवा सकते हैं, बंद करवा सकते हैं, सब कुछ डिटेल्स में समझेंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट वीडियो है, अगर आप किसी भी बैंक के खाता धारक है तो ध्यान से वीडियो को पूरा देखिए। सबसे पहले बात करते हैं कि किसी भी बैंक में बैलेंस निगेटिव क्यों होती है। देखिए, निगेटिव बैलेंस जो है वो चार्जेस कई तरह के बैंक आपके ऊपर लगाती हैं और बहुत ऐसे बैंक है जो कि मिनिमम एवरेज बैलेंस आपको रखने के लिए बोलता है। हो सकता है वो मंथली एवरेज बैलेंस हो या फिर क्वार्टरली एवरेज बैलेंस आपको मेंटेन करना हो। जैसे मान लेते हैं कि पीएनबी में दो हज़ार रुपये आपको मेंटेन करके रखने हैं क्वार्टरली, और अगर आप पंद्रह सौ रखते हैं और आपका बैलेंस मिनिमम से कम हो जाता है तो उस पाँच सौ रुपये जो आपके कम गए हैं उस पर कुछ चार्जेस लगेंगी। अलग अलग बैलेंस के लिए अलग अलग चार्ज है। जैसे मान लो कि दो हज़ार रखना है, आपने एक हज़ार रखा हुआ है तो बाकी के एक हज़ार जो बाकी है ड्यूज़ उस पर चार्ज लगेगी। अगर आपने पूरा का पूरा ज़ीरो कर दिया है तो ज़्यादा चार्ज देना होगा। तो इस तरीके से अलग अलग आपने कितना मेंटेन नहीं किया है उसके हिसाब से चार्ज लगते हैं, ठीक है। बहुत ऐसे बैंक हैं जहां पर और भी चार्जेज होते हैं जिसकी वजह से आपके अकाउंट जो है वो minus में कर दिए जाते हैं। अब ऐसा उस खाते में होगा ज़्यादातर जिसमें आप लेन देन नहीं करते हो। जी हाँ, अगर एक से अधिक bank account है लोगों के पास तो कुछ लोग जो है पुराने वाले बैंक को ऐसे ही छोड़ देते हैं, ना बंद कराते हैं ना उसमें लेन देन करते हैं। तो ऐसी स्थिति में आपका अकाउंट एक साल तक अगर लेन देन नहीं करेंगे तो inactive हो जाएगा, अगर दो साल तक लेन देन नहीं करेंगे तो dormant हो जाएगा। अगर inactive हो गया है तो उसमें किसी भी तरीके की राशि अगर आप डालते हो या निकालते हो तो वो चालू हो जाता है, लेकिन dormant account में किसी भी तरीके की पैसा जो है आप जमा नहीं कर सकते हैं। पहले उसको एक्टिवेट कराना होगा, ब्रांच जाकर केवाईसी जमा करना होगा, और उसी वक्त लोग फंस जाते हैं क्योंकि बहुत ऐसे बैंक है जो कि आपसे एक्स्ट्रा चार्ज करेंगे क्योंकि वो बताते हैं कि आपका खाता minus में है। तो minus में कुछ चार्जेस की वजह से जाती है या फिर कुछ अगर आप लोगों का जो मिनिमम एवरेज बैलेंस है वो अगर आपने मेंटेन नहीं किया तो उसको लेकर bank minus में अकाउंट ले जाती है। जैसे मेरा स्टे पंजाब नेशनल बैंक में दो खाता है, एक dormant हुआ, मैंने दोबारा उसको बंद करवाने के लिए गया तो उन्होंने कहा कि आपका छः हज़ार रुपया minus में है वो जमा करिए फिर आपका अकाउंट बंद होगा। अब क्या ये पैसा हमें जमा करना होगा, क्या है आरबीआई की गाइडलाइंस? तो देखिए, अगर किसी भी चार्ज के वजह से आपका खाता minus में गया है तो वो पैसा आपको किसी भी तरीके से बैंक को देने की ज़रूरत नहीं है। आरबीआई का सीधा गाइडलाइन है कि कोई भी चार्ज बैंक आपको तब तक लगा सकती है जब तक खाते की बैलेंस ज़ीरो ना हो जाए। अगर ज़ीरो हो जाती है उसके बाद कोई भी चार्ज आपके ऊपर अप्लाई नहीं होगा, आपका खाता जो है डोरमेंट हो जाएगा, लेकिन उसमें बैलेंस minus में नहीं जा सकता है। और अगर बैंक इस कारण से आपके बैलेंस को minus में करता है तो आप ओम्बड्समैन, जो कि आरबीआई का कंप्लेंट हेल्पलाइन है, वहाँ पर कंप्लेंट बैंक के खिलाफ कर सकते हो। वैसे भी बैंक से अगर आप बात करोगे और आरबीआई के गाइडलाइन के बारे में बताओगे, जो कि एक जनवरी 2024 से शायद लागू हुआ है, उसका हम पीडीएफ अगर मिले तो आप लोगों को दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो वो चीज़ें हैं कि कोई भी बैंक आपका बैलेंस निगेटिव में नहीं कर सकता है किसी भी चार्ज या पेनाल्टी लगाकर। तो ये चीज़ें हैं। अगर बैलेंस निगेटिव में चार्ज और पेनाल्टी को लेकर हो गया है तो आप कोई भी पैसा जमा नहीं करिए और बैंक को बोलिए कि आरबीआई का गाइडलाइन है कि ज़ीरो से नीचे नहीं जा सकता है किसी भी खाते का बैलेंस, वो अगर यूज़ करे ना करे उसके ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, अगर मान लो कि बैलेंस ज़ीरो हो गया है, अकाउंट डॉर्मेंट भी हो गया, आप चालू करवाना चाहते हैं तो बिना पेमेंट के आप चालू करवा सकते हो, कोई भी ड्यूज़ आपको नहीं देना है अकाउंट ज़ीरो होने तक के। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर, अगर जीरो हो गया है तो किसी भी तरीके के minus में बैलेंस होने के तो सवाल ही नहीं उठते हैं, लेकिन कुछ और कारण है जिसकी वजह से बैलेंस minus में चले जाते हैं। जैसे मेरे एक फ्रेंड्स के साथ हुआ, उनके अकाउंट पे लगभग पैंतालीस सौ रुपये आए थे, बैंक की गलती से आ गई थी और उन्होंने विड्रॉल कर लिया और उन्होंने पैसे नहीं डाले, तो वो पैसा उनका minus में दिखा रहा था क्योंकि उन्होंने पैसे डाले नहीं और वो गलती से पैसे आ गए थे। बैंक की तरफ से उनको कॉल भी आया था, तो इसके लिए उनका अकाउंट minus में गया। तो ये तो एक तरीके का फ्रॉड टाइप से हो गया कि आपके अकाउंट में गलती से पैसा आया तो आपने निकाल लिया, तो जाहिर सी बात है कि बैलेंस आपको भुगतना होगा किसी भी कंडीशन में, नहीं तो आपको सबूत देना होगा कि वो आपके पैसे थे। तो इस तरीके से अगर इस कारण से जाता है पैसा minus में कि आपने निकाल लिया है, गलती से पैसा आ गया तो, तो ऐसे तो आपको भुगतना होगा, लेकिन चार्ज और पेनाल्टी लगाकर कोई भी बैंक आपके बैलेंस को minus में नहीं कर सकता है। अब एक व्यूअर का कमेंट हमारे एक वीडियो में आया था कि उनका साढ़े सात हज़ार रुपये जो है minus में था और उनका जो है किसी सरकारी योजना का पैसा आया और वो बैलेंस तीन हज़ार रुपये ऑटोमेटिक डिडक्ट हो गया और पैंतालीस सौ रुपया जो है उनका अभी भी minus में है। तो ये चीज़ें जो है वो गलत है, बैंक ऐसा नहीं कर सकता है। अगर खाता बैलेंस अगर minus में भी है तो उनका कोई भी पैसा आता है तो वो उसमें से डिडक्ट नहीं कर सकता है, क्योंकि पहली कंडीशन तो ये है कि पैसा minus में जाना ही नहीं चाहिए, बैंक को ये ध्यान रखना है। और पैसा वो एक तो गलती कर रहे हैं कि minus में भेज रहे हैं और दूसरा गलती कि जो भी पैसा उस खाते में आ रहा है वो उसमें से कट कर रहे हैं। तो इसके ऊपर आप अगर कंप्लेंट करोगे तो हंड्रेड परसेंट आपका पैसा मिलेगा। अगर किसी चार्ज और पेनाल्टी की वजह से minus में था और ऊपर से पैसा आपने जैसे ही डाला वो पैसा कट गया, तो फिर आप उस पर कंप्लेंट कर सकते हो और आप उस पैसे को ले सकते हो और बैंक हंड्रेड परसेंट आपके पैसे लौटाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। और ख़ासकर अगर किसी भी सरकारी योजना के पैसे आते हैं, जैसे व्यूअर ने कहा था कि उनके लाडली बहन योजना के तहत पैसा आया था तो वो कट हो गया, तो वो तो पैसा कट करना ही नहीं है। सबसे पहली बात आरबीआई का इसके ऊपर भी गाइडलाइन है कि कोई भी अगर खाता धारक ऐसे खाता खुलवाता है जैसे उनको scholarship सिर्फ लेना है या फिर उनको dBT लिंक करवाना है और मान लो कि गैस की सब्सिडी उस अकाउंट में ही आनी है या फिर उनको पेंशन मिलना है उसी अकाउंट में आएगा, तो अगर इस कारण से कोई खाता खुलवाता है तो बैंक को इसमें किसी भी तरीके की एक्स्ट्रा पेनाल्टी नहीं देनी है, दूसरी बात कि अगर वो दो साल तक लेन देन नहीं करते हैं तो अकाउंट डोरमेंट भी नहीं होना चाहिए, ये बैंक को ध्यान रखना है। क्योंकि किसी भी खाते में, नॉर्मल खाते में अगर आप डोरमेंट, अगर आप दो साल तक लेन देन नहीं करोगे तो अकाउंट डोरमेंट हो जाता है। लेकिन dbt के लिए, scholarship के लिए अगर आपने अकाउंट ओपन करवाया है तो बैंक के सीबीएस सिस्टम में, कोर बैंकिंग सिस्टम में बैंक को इस अकाउंट को अलग कैटेगरी में रखना होगा, जहां पर दो साल तक लेन देन ना हो फिर भी ये अकाउंट डोरमेंट ना हो। अगर डोरमेंट हो गया तो फिर सरकार की जो किसी भी तरीके की सब्सिडी वगैरह या फिर किसी पेंशन योजना के पैसे, scholarship अगर आपको फ्यूचर में आने हैं तीन साल चार साल बाद, तो वो नहीं आएंगे, क्योंकि dormant account में ना डेबिट होगा ना क्रेडिट होगा। तो इसीलिए आरबीआई ने सख्त निर्देश दिए हैं बैंकों को कि इस तरीके की जिसमें dbt लिंक है या फिर scholarship आना है, पेंशन आना है, किसी सरकारी योजना के पैसे आने हैं, उस अकाउंट को dormant ना हो, इसीलिए अलग कैटेगरी में रखना है। उसमें किसी भी तरीके की आप कभी भी लेन देन करें ना करें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो अकाउंट dormant नहीं होगा, ये आरबीआई की गाइडलाइन है। लेकिन अगर ऐसे अकाउंट को बैंक dormant कर देता है दो साल बाद लेन देन ना होने पर भी, तो फिर ये बैंक की गलती है, इसके अगेंस्ट भी आप कंप्लेंट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर आप लोगों को पूरी जानकारी दे दी है, मोटा मोटी जो भी दिक्कतें लोगों को आती है जो हमने फेस किए थे। तो मैं अपनी भी बताऊं तो पीएनबी में मुझसे भी मांगा गया था पैसा कि आपका ड्यूज़ है, आपका बैलेंस नेगेटिव है, पैसा दीजिए तब अकाउंट बंद होगा। मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं है, मैं अकाउंट बंद नहीं कर पाऊँगा। फिर मैंने मैनेजर से बात करी तो मैनेजर ने कहा कि आप सौ रुपया दीजिए, अकाउंट बंद हो जाएगा, आपको बैलेंस पे करने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी मैंने कहा कि मैं सौ रुपया नहीं दूंगा, तो फिर उन्होंने मेरा अकाउंट बंद नहीं किया और मेरा अभी भी अकाउंट जो है वो dormant है, बैलेंस जीरो शो हो रहा है, यूपीआई ऐप में वो डिडक्ट नहीं हो रही है। Dormant के बाद यूपीआई ऐप में आप उसको लिंक नहीं कर सकते और लिंक करने का भी कोई फ़ायदा नहीं है, ना उस पर लेन देन होगी तो फिर क्या फ़ायदा लेन देन करने का। तो ये चीज़ें हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को हमने डिटेल्स में बता दिया है और जो भी बातें हमने बताई है वो शत प्रतिशत सही है, आरबीआई के गाइडलाइन के ही अनुकूल हमने बताया है। आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हो सकता है एक बार खंगालें, हो सकता है तो पीडीएफ हम आपको दे देंगे। तो उम्मीद है कि ये वाली वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you.